नमस्कार मैं आयशा आप देख रहे हैं UK टाइम्स टीवी देर से ही सही पर मसूरी में आखिरकार भारी हिमपात देखने को मिला लंबे इंतजार के बाद परवतो की रानी मसूरी ने आखिरकार बर्फ की चादर ओड ही ली हलकी नमबर दिसंबर में मसूरी में हिमपात हो जाया करता था किन्तु इस बार फर्वरी में हिमपात हुआ है मौसम विभाग की भविश्यवानी फिर से सटीक साबित हुई है देर रात हुई हिमपात से मसूरी की आभा ही अलग दिखाई दे रही है बर्फ पर पट्टी सूरस की सुनेरी केड़ने स्वर्ग सा एहसास करा रही है हिमपात के होने से जहां एक और इस्थानी वैपारियों के चेहरे खिल गए हैं महीं आए हुए सलानी भी बरफबारी होने से खुश है बारिश और बरफबारी न होने से जहां एक और चिंता की लकीरे दिखने लगी थी वहीं अब बरफबारी होने से पानी के श्रोथ भी रिचार्च हो जाएंगे और फसल के लिए भी लापकारी है सेलानियों के आने से इस्थानी वैपारियों के वैपार में भी हिजाफा होगा बाहर से आए परियटकों का कहना है कि वे काफी समय से हिमपात का इंतजार कर रहे थे सोशल मीडिया और न्यूस देखकर पता चला कि मसूरी में हिमपात हो गया है तो वे सुबा ही मसूरी पहुँच गए, हाला कि बरफ पर पाला पढ़ने के कारण उनकी गाड़ी उपर नहीं आ पाई, बावजूद इसके वे लोग पैदल ही मसूरी आ गए हैं, और खूब इंजॉय कर रहे हैं सवती गोरिख रहे हैं यह इसको बहुत बहुत आए हैं और प्रही अच्छा स्णों फॉल है काफी नीचे तक है काफी नीचे तक है काफी अच्छा स्णोंफॉल है और काफी इंजार करने के बाद हुआ है हमने पूरा सीजन वेट किया था और जब कल हमने देखा वीडियो में और अपने फ्रेंड्स के थ्रू किया स्नोफॉल हो गया है तो हमने तुरंट प्लान किया हम सुभे अपने घर से साड़े चार बुजे निकले थे और काफी जादा बरफ बादी है काफी पाला पड़ चुका है सड़कों पे तो काफी नीचे पाक करके हम पैदल चल के आये हैं हम साड़े पांच पॉने शे बज़े समने वाक करना शुरू किया था मसूरी में अच्छे से गोमते वे अब हम चार दुकान की तरफ जा रहे हैं बाल फाल प्लेस बहुत काफी जादा है अब तो नहीं लगता द। फट में हुआ है क्योंकि अब इसके बाद तो डाउटी है की होगा वट ये जो हुआ है यह बहुत अच्छा हुआ है अ इसके बाद अच्छा है बहुत खुबशूरत है और सब्सी पाती है के विट आज प्रॉब्लम रिगार्डिंग इनी डिरिक्षिन ऐसा कुछ भी आफ फेस नहीं करेंगे इन काफी एजुकेटेड लोग है इंफाक्ट फॉर्म आप हम बहुत लेख से तने हैं तैक्क है अपलो प्रॉब्लम लोग ने गाड़ी उठाई और पार्क करी है किंग्रेट में वहां से अर्ली मॉर्निंग वाक करके आ रहे हैं चार दुगान की तरफ यह हाइस पॉइंट है और यहां पर स्नौफोल सबसे ज्यादा है तो देखो अभी इन्जॉइ करते वे जा रहे हैं तो दिख यहांट